ऐसी कौन सी एक्ट्रेस है जो कि सिर्फ पंदरा करोर की ड्रेस पहन रही है और सोसल मीडिया पर काफी ज़्यादा वैरल हो रही है और उसके बाद लोगों ने ट्रॉल भी करना शुरू कर दिया है बताऊंगा आपको कि इस बुरी स्थिती में पंदरा करोर की सिर्फ ड्रेस के इलबम बनाती हैं बताएंगे उसके विशे में और उससे पहले एक वीडियो बहुत तेजी से वैरल हो रही है और उस वीडियो को आपको दिखाएंगे कि उस वीडियो में ऐसी स्थिती और भगवान न करे ऐसा दूर दिन किसी के जंदगी में आए उस इंसान की लाश को ज हमारे देश में अभी लास जलाने के लिए जगा नहीं है पेट्रॉल से लोग लास को जला रहे हैं और ऐसी स्थिती में कुछ खबरे मुझे आई जैसा मैंने देखा मैं आपको वो खबर बताऊंगा तो साइद आप लोग की निंद उर जाएगी खबरे यह आई कि एक ऐसी एक्ट्रेस हैं जो पंद्र करोर की सिर्फ ड्रेस पहनने पे इनवेस्ट कर दे रही हैं मतलब कि जो एलबम बनाई गई है वो पूरी तरह से उसमें जो वियर कराया है उन्होंने ड्रेस को वो 15 करोर की है यानि वो पूरा एल्बम जो है आप समझ जाईए कितना महंगा और expensive होगा कहा जा रहा है कि अभी तक का सबसे जादा महंगा जो एल्बम है वो ये है बताऊंगा वो कौन सी एक्ट्रेस है आपको देखकर सुनकर और समझ कर आपको भी काफी ताज्यूब होगा कि ऐसी स्थिती में इतनी महंगे सौंग को कैसे कोई launch कर सकता है और उसको इस तरह से publicity दी जा रही है जैसे लग रहा हो कि उन्होंने बहुत बरा काम कर लिया हो और यह publicity कौन दे रहा है publicity तो हम जैसे लोग ही देते हैं उन लोग को अगर आप publicity उनको नहीं देंगे तो उनको कौन देखेगा कौन सुनेगा लेकिन उनको ABP News जैसे बहुत बरे website पे उन लोग को इस तरह से promote करा जा रहा है उन लोग खबरे दिखाई जा रही है कि अभी तक का सबसे महंगा ड्रेस पहनने वाली actress 15 करोर की आपको बता दे कि उनका नाम है उर्वसी राउतेला जी हाँ वरसाचे बेबी करके एक गाना है जो की अभी trending में चल रहा है उसको इतनी जादा fame दी गई है और उसको इतनी जादा popularity दी जा रही है और इस तरह से उस खबर को बताई जा रही है कि 15 करोर रुपे का सिर्फ ड्रेस उस album में उन्होंने पहना है उर्वसी राउतेला बता दे कि Instagram पे उन्होंने अपडेट करा और बता दे कि आए दिन वो हमेशा कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें करती हैं जिस कारण से वो हमेशा publicity में रहती है लेकिन इस बार जो publicity आई है वो सच में इस तरह की publicity आई है जैसा कि उनको ट्रॉल होना पर रहा है जैसा कि Bollywood की स्थिती बहुत सोचनिये है ये सब आप लोग भी जानते हैं और ऐसी स्थिती में उर्वसी राउतेला का इतना expensive ड्रेस पहनना बताईए किस कदम में ये जा रही है और किस तरह से ये अपने आपको probability दे रही है ये बहुत ही सोचनिये बात है और उर्वसी ने तो हाल में ये भी कहा था कि एक सौंग मेरी आ रही है उन्होंने ये कहा था कि बहुत expensive सौंग है और इस पे जो कुछ भी profit होगा मैं करोना में जितने सारे लोग हैं जो मुसीबत में हैं परिसानी में हैं उनकी help करूँगा यानि कि करोना के नाम पे भी किस तो ऐसे लोग को 15 करोर की ड्रेस ना पेन के आप ऐसे लोग की मदद कर सकते थे अभी Bollywood इंडस्ट्री में लोग फिल्म को release करने से डर रहे हैं धियाटर में release करने से डर रहे हैं डर के मारे OTT platform पे release करने हैं ऐसी स्थिति में उर्वसी रावतेला ने जो ये सौंग लाया ह सच में एक बहुत बड़ा सोचनी ये बात है सोसल मीडिया पे एक वीडियो बहुत तेजी सवारल हो रही है और वो वीडियो जो है वो बलिया की है वहाँ ऐसी स्थिति है कि गंगा के किनाडे लाश को ऐसे जलाया जा रहा है कहा जा रहा है करोना संक्रमित है और लास को ऐस से जलाई जा रही है टायर ट्यूब रख करके और जब वो लास नहीं जल रहा है तो उस पे पेट्रॉल चिरका जा रहा है लेकिन ताजूब की बात क्या है पता है ताजूब की बात ये है कि वहाँ पे पुलिस भी मौजूद थे जब ये बाते पता चली कि उस लास को जलाने के लिए पुलिस भी वहाँ मौजूद थे पाच पुलिस जो भी लोग थे वहाँ पे उनको सस्पेंड कर दिया गया लेकिन उस वीडियो को देखिए आप वीडियो को देखने के बाद दिल दहल पुलिस की मौजूदगी में शर्फ को टायर रखकर जलाया गया सोशल मीडिया पर वाइरल वीडियो में साफ दिख रहा है कि चिता पर लकडी के साथ टायर रखे गए है शर्फ को जल्दी से जलाने के लिए बीच बीच में उस पर पैट्रोल भी छिड़का जा रहा है एसी स्थिती है देश की और एसी स्थिती में उर्वसी रौतेला जो 15 करोर की ड्रेस पहन रही है यहां लास जलाने के लिए लोगों के पास पैसे नहीं है टायर ट्यूब से पेट्रोल से लास जलाई जा रही है और एसी स्थिती में 15 करोर की जो ड्रेस पहनने की बात आ रह